नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि iifl loan में loan लेने का सही तरीका क्या है। दोस्तों, अगर आप भी iifl finance application से loan लेना चाहते हैं तो आपने बिल्कुल सही वीडियो को चुना है। इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देखने को मिलेगी कि किस तरह से इस एप्लीकेशन में loan के लिए अप्लाई किया जाता है, इस एप्लीकेशन में आपको कितने रुपए तक का loan मिलता है, कितना इंटरेस्ट लगता है, कितनी आपकी प्रोसेसिंग फीस जाती है, जो भी आपको loan अमाउंट मिलता है वो कितने समय के लिए मिलता है, कितनी ईएमआई बनती है। तो कंप्लीट जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं और साथ में मैं आपको जो है लाइव प्रूफ के साथ loan अप्लाई करके भी दिखाऊंगा। तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। और दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में बेल आइकन वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए रोजाना इस तरह की काम के इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है सबसे पहले इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इसकी लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप चाहो तो यहाँ पर इसको जो है प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लिखना है iifl loan। तो जैसे आप इसको लिख के सर्च करेंगे तो इस ये एप्लीकेशन इस तरह से आपके सामने आ जाएगी। इसका आप लोगो देख सकते हैं, कुछ इस तरह से है। तो आप इसको डाउनलोड करके जो है ओपन करेंगे। जब आप इसको डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो आपके सामने ये इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है, जिस भी मोबाइल नंबर से आप इसमें अकाउंट बनाना चाहते हैं। तो चलिए मैं अपना यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों आपके नंबर पर एक ओटीपी कोड जाएगा। आप उस ओटीपी कोड को यहाँ पर फिलअप करेंगे। तो चलिए मैं अपना यहाँ पर ओटीपी कोड डाल देता हूँ। उसके बाद सबमिट एंड सेट पिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ पर सबमिट एंड सेट पिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपना एक एम पिन बनाना होता है। जैसे कि अगर आप जो है बाद में अपनी एप्लीकेशन को लॉगिन करते हो तो यहाँ पर इस पिन को आपको डालना होता है। तो चलिए मैं अपना यहाँ पर एम पिन डाल लेता हूँ। दोबारा से आपको डालना है। उसके बाद में आपके सामने इस तरह से आ जाता है। अब यहाँ पर लिखा है कि आप जो है फिंगरप्रिंट को इनेबल करना चाहते हो या फेस लॉक को लगाना चाहते हो, आप जो है इनेबल कर सकते हैं। तो मैं जो है फिंगर लॉक को यहाँ पर इनेबल कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में जो भी आपने एम पिन बनाया था वही एम पिन आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद में ये जो है आपके सामने इस तरह से आ जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर जो है आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर ऊपर लिखा है क्रेडिट स्कोर। तो आप सबसे पहले अपना यहाँ पर जो है क्रेडिट स्कोर चेक करेंगे कि आपका क्रेडिट स्कोर कितना है। तो आप यहाँ पर चेक क्रेडिट स्कोर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में अपने यहाँ पर मेल आईडी को डालेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर डालना होगा। अगर आपका पैन कार्ड ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाता है तो कोई बात नहीं है, अदरवाइज़ अपना यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डालेंगे और डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर डालेंगे। तो चलिए मैंने यहाँ पर अपना नाम और ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ को डाल दिया है और पैन कार्ड को डाल दिया है। अब मैं यहाँ पर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा।
कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों आपका जो है सिविल स्कोर आ जाता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मेरा जो सिविल स्कोर है वो यहाँ पर सात सौ सत्तावन है। तो यानी कि जो मेरा सिविल स्कोर है वो काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पर loan लेने के लिए आपको यहाँ पर लिखा है personal loan two year turnover. तो आपको जो है यहाँ पर गो टू होम का ऑप्शन मिलता है, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में ऊपर जो है आपके यहाँ पर सिविल स्कोर शो हो रहा होगा, नीचे आपको जो है loan लेने का ऑप्शन मिल रहा होगा। इस तरह से आप गोल्ड loan ले सकते हैं, बिजनेस loan ले सकते हैं और यहाँ पर आप personal loan के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम जो है personal loan apply करेंगे। तो मैं यहाँ पर personal loan के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपसे यहाँ पर जो भी परमिशन मांगता है आप सभी परमिशन को अलाउ कर देंगे। तो मैं यहाँ पर ग्रांट परमिशन के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में आपके सामने जो है अगला इंटरफेस कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपनी कुछ डिटेल्स को फिल करना होता है, जैसे कि आपको अपना यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डालना होगा, ईमेल आईडी को डालना होगा, यहाँ पर आपको अपनी जो है डेट ऑफ बर्थ को डालना होगा, यहाँ पर आपको अपनी एरिया का पिन कोड डालना होगा, यहाँ पर आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना होगा और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ये दोस्तों पहले इसका प्रोसेस loan अप्लाई करने का कुछ और था, लेकिन अब जो है प्रोसेस यहाँ पर चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं जो है साइड डिटेल को फिल कर देता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर साइड डिटेल को फिल कर दिया है। अब आपको यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में ये आपके सामने इस तरह से प्रोसेसिंग चलेगी। तो अगला पेज जो है आपके सामने कुछ यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपके जो है पैन कार्ड को फैक्स किया जाता है। यहाँ पर आपके पैन कार्ड की सभी डिटेल आ जाती है, जैसे कि आपके पैन कार्ड का नंबर और यहाँ पर आपको जो भी पैन कार्ड पे नाम होता है वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। और यहाँ पर आपको आई कन्फर्म का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको यहाँ पर आई कन्फर्म के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप यहाँ पर आई कन्फर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अब आपको यहाँ पर जो है अपना नंबर दोबारा से वेरीफाई करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ऊपर अपना नंबर दिख जाएगा, यहाँ पर आपको एक टर्म्स दिखाई देगा, इस टर्म्स को आपको एक्सेप्ट करना है और सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेंड ओटीपी के, के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपके नंबर पर ओटीपी कोड जाएगा, आप उस ओटीपी कोड को यहाँ पर डालेंगे और यहाँ पर वेरीफाई फ़ोन नंबर के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपकी एलिजिबिलिटी को चेक किया जाएगा। जैसा आपका यहाँ पर सिविल स्कोर होगा उसी हिसाब से आपको यहाँ पर loan अप्रूव हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो है सिविल स्कोर थोड़ा डाउन है, इसलिए यहाँ पर दोस्तों लिख के आ गया है please upload your bank account statement. छः महीने का आपको जो है अपनी बैंक का यहाँ पर स्टेटमेंट अपलोड करना होगा, तभी आपको जो है यहाँ पर loan अप्रूव होगा। तो दोस्तों अगर आपका सिविल स्कोर सही है तो आपको यहाँ पर दोस्तों डायरेक्टली जो है loan अप्रूव हो जाएगा, जितना भी आपको loan अमाउंट मिलेगा वो आपको यहाँ पर शो हो जाएगा।
कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर जो है loan अप्रूव हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने जिनका loan अप्लाई किया था पहले, तो उनका जो है यहाँ पर बीस हज़ार का loan अप्रूव हुआ था। तो उनको जो है यहाँ पर इस loan को लेने के लिए आपको जो है तीन स्टेप को पूरा करना होता है। पहले जो है आपको अपनी loan एप्लीकेशन को पूरा रीड करना होता है, उसके बाद में अपनी केवाईसी को करना होता है, उसके बाद में आपका जो loan ऑफर है वो एक्सेप्ट करना होता है, और उसके बाद में आपको जो है loan दे दिया जाता है। तो इसके लिए आपको जो है यहाँ पर स्टार्ट केवाईसी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट केवाईसी के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर जो है सबसे पहले अपनी एक सेल्फी को अपलोड करना होगा। उसके बाद में आपको जो है अपने पैन कार्ड को अपलोड करना होगा। उसके बाद में आपको जो है एड्रेस प्रूफ के लिए कोई भी एक आपको आइडेंटिटी प्रूफ यहाँ पर अपलोड करना होगा, जैसे कि Aadhaar card, voter ID card, और यहाँ पर आप पासपोर्ट को भी जो है अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर टर्म्स को एक्सेप्ट करना है और सबमिट के बटन पे क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। तो जैसे आप यहाँ पर सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर फेल your application का हो जाता है। अब आपको यहाँ पर दूसरा जो है प्रोसेस कंप्लीट करना होता है केवाईसी का। तो आप यहाँ पर व्यू loan ऑफर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर जो है आपको सभी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी कि यहाँ पर जो है आपको कितने समय के लिए loan मिला है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मुझे यहाँ पर बीस हज़ार रुपये का loan मिला था, जिसकी ईएमआई मेरी जो है यहाँ पर पैंतीस सौ साठ रुपये की है। और अगर मैं यहाँ पर इंटरेस्ट रेट की बात करूँ तो यहाँ पर तेईस परसेंट का मुझे इंटरेस्ट रेट लगेगा। और यहाँ पर दोस्तों मुझे इसका रिपेमेंट जो है छः महीने में करना होगा। पाँच सौ नब्बे रुपये जो है मुझे यहाँ पर प्रोसेसिंग फ़ीस लगी है और उन्नीस हज़ार तीन सौ साठ रुपये मेरे बैंक अकाउंट में आएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है एक्सेप्ट ऑफर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एक्सेप्ट ऑफर के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में जो अगला स्टेप आपका रहेगा वो यहाँ पर बैंक वेरिफिकेशन का रहेगा। तो आपको अपने यहाँ पर अकाउंट नंबर को डालना है, दोबारा से अपना अकाउंट नंबर डालना है, जिस भी अकाउंट नंबर से आप अकाउंट नंबर में loan लेना चाहते हैं, जिस भी अकाउंट में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको आईएफएससी कोड डालना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपके बैंक का यहाँ पर वेरिफिकेशन हो जाता है, आपकी बैंक भी ऐड हो जाती है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको जो है अपना एम्प्लॉयमेंट सेलेक्ट करना होता है कि आप सैलरी बेस पर काम करते हैं या आप एक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है। तो मैं यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हूँ तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट के बटन पे क्लिक करने के बाद में आपके यहाँ पर दो स्टेप जो है कंप्लीट हो जाते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों आपको जो है सेटअप ऑटो पे करना होता है। जो आपका सेटअप होता है ऑटो पे का, वो जैसे कि आपकी जो ईएमआई होती है वो आपके अकाउंट से कट जाएगी ऑटोमेटिकली, वो आपको यहाँ पर करना होता है। तो उसके लिए आपको सेटअप ऑटो पे के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में आप किस तरह से अपना ऑटो पे करना चाहते हैं तो आप नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं। तो नेट बैंकिंग से इजी रहता है तो मैं यहाँ पर नेट बैंकिंग को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। सबमिट के बटन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ आप अपना यूज़र नेम डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे और लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी कोड जाएगा। उसके बाद में आपका जो है ऑटो पे सेटअप हो जाता है। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है कि आपका जो loan अमाउंट है वो दो दिन के अंदर आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों दो दिन का समय दिया है, लेकिन ये दोस्तों आपका जो है एक घंटे से लेकर दो घंटे के अंदर आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से आप जो है iifl finance application में Loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।